दोस्तों, इस video में मैं आपको बताने वाला हूं Oppo Reno 10 Pro 5G mobile में in display fingerprint lock कैसे लगाया जाता है। जैसा कि फ्रेंड्स आप देख पा रहे हो, हमारे मोबाइल में लग चुका है और जैसे ही मैं इस पर टच करता हूं तुरंत ओपन हो जाता है। तो, तो in display fingerprint lock लगाने के लिए फ्रेंड्स आपको करना क्या होगा, आप अपने मोबाइल की दोस्तों सेटिंग को ओपन कर लीजिए। मोबाइल की सेटिंग ओपन होने के बाद दोस्तों यहाँ पर पासवर्ड सिक्योरिटी का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर fingerprint का ऑप्शन आएगा, fingerprint के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर न्यूमेरिक, अल्फा न्यूमेरिक पैटर्न जो भी आप रखना चाहते हैं उस पर आप क्लिक कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर सेकंड चलेंगे तो आपको वेट कर लेना है। उसके बाद कंटिन्यू के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर एक स्क्रीन लॉक बनाना होगा, तो जो भी आप डालना चाहते हो वो दोस्तों डाल दीजिए। डालने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए इन display fingerprint शो हो रहा है और इस पर आपको फिंगर स्कैन करवा लेना है। तो मैं जल्दी जल्दी से दोस्तों स्कैन करवा लेता हूँ। तो फ्रेंड्स मैंने जो है fingerprint स्कैन करवा लिया है। अब डन का ऑप्शन आ रहा है, डन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। बस आपके मोबाइल में successfully in display fingerprint lock लग चुका है, जैसे कि फ्रेंड्स आप देख पा रहे हो। तो इस प्रकार से आप लगा सकते हो।